हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC eTUTOR में। जैसा कि आपको पता है, डी फार्मेसी के जो भी बच्चे हैं सबको EXIT EXAM देना अनिवार्य है। तो EXIT EXAM में टोटल आपके 11 सब्जेक्ट से क्वेश्चन आ रहे हैं। उन ग्यारह सब्जेक्ट का complete chapter wise topic wise आपको एमसीक्यू अगर सॉल्व करना है और EXIT EXAM में अच्छा परफॉर्म करना है तो आप हमारे चैनल को विजिट कर लीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये चैनल आपके EXIT EXAM में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाला है। हमारे चैनल पे ढेर सारे वीडियोज़ आपको अलग-अलग सब्जेक्ट के मिल जाएंगे, उनका एमसीक्यू मिल जाएगा, अलग-अलग सब्जेक्ट के आपके chapter wise topic wise MCQ, और इसकी ढेर सारी प्लेलिस्ट भी बन चुकी है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट डाल दूंगा या प्लेलिस्ट के सेक्शन में जाएंगे तो वहां पे मिल जाएगी। उसी कड़ी में जो आपका फार्मास्यूटिक सब्जेक्ट है ये आपका EXIT EXAM में आ रहा है, तो फार्मास्यूटिक सब्जेक्ट के क्वेश्चन हम करा रहे हैं। इससे पहले पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री हो चुका है, ये वाला पार्ट नंबर फोर है। प्लेलिस्ट लगा दूंगा, प्लेलिस्ट में जाके या डिस्क्रिप्शन में लास्ट में नीचे इसकी प्लेलिस्ट होगी, वहां से अदर पार्ट देख लीजिएगा और पार्ट नंबर चार के बाद भी जो अलग पार्ट है वो भी देख लीजिएगा। क्लियर है? और अगर हम बात करें कि भैया आज आपका टॉपिक क्या होगा, तो आज पार्ट नंबर फोर में साइज रिडक्शन, साइज सेपरेशन और मिक्सिंग, इन टॉपिक से MCQ question with proper explanation हम बताएंगे। भैया साइज रिडक्शन, ये देखो साइज रिडक्शन, साइज सेपरेशन और मिक्सिंग, टोटल यूनिट फोर में छह चैप-, छह टॉपिक है, तो तीन टॉपिक इसमें करा देंगे और इसके बाद जो पार्ट नंबर फाइव होगा तीन टॉपिक इसमें, टोटल आपका यहाँ पे ये सारे एमसीक्यू करा देंगे। इससे पहले वन टू थ्री चैप्टर के भी एमसीक्यू हो चुके हैं, तो वहां से जाके क्लियर कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट कर देते हैं भाई। उससे पहले आपको पता होना चाहिए कि भैया एनबीएमएस आपका टोटल EXIT EXAM में तीन पेपर करा रहा है, पेपर वन, पेपर टू और पेपर थ्री। हर पेपर में डेढ़ डेढ़ सौ क्वेश्चन होगा, तीन तीन घंटे की आपकी टाइमिंग होने वाली है और फिफ्टी परसेंट पासिंग मार्क्स होगा। कितना भैया? फिफ्टी परसेंट पासिंग मार्क्स चाहिए और फिफ्टी परसेंट से कम लाओगे तो फेल हो जाओगे और निगेटिव मार्किंग नहीं है, यही तो पता है। चलिए इस टॉपिक से जो जो पॉसिबल एमसीक्यू आपके EXIT EXAM में आ सकते हैं उसको हम देखने का प्रयास करेंगे। सबसे पहला यहाँ पे एमसीक्यू क्या होने वाला है, पूछा गया है कि which mill induces a screen as a integral part of size reduction। जी हाँ, ऐसा कौन सा साइज रिडक्शन का मिल है जिसमें सीव लगी होती है, स्क्रीन लगी होती है और ये साइज रिडक्शन इक्विपमेंट का इंटीग्रल पार्ट होता है। स्क्रीन क्या करती है, जब साइज घटता है तो उस साइज ऑफ पार्टिकल को नीचे भेजने का काम करती है और ऊपर वो पार्टिकल रुक जाते हैं। तो भैया ऐसा कौन सा साइज रिडक्शन इक्विपमेंट है जिसमें सीव लगी होगी, स्क्रीन लगी होगी? बाल मिल में तो भैया कोई स्क्रीन नहीं लगी होती, कोलाइडल मिल में भी स्क्रीन नहीं लगी होती है, नहीं एज रनर मिल में। स्क्रीन और सीव किसमें लगी होती है? हैमर मिल में। जी हाँ, हैमर मिल की अगर बात करते हैं वहां पे सीव लगी होती है। देखो जब आप हैमर की बात कर ले तो पार्टिकल टूटता है तो उतने साइज का ही पार्टिकल जाएगा जो कि उस सीव नंबर से छोटा होगा। ठीक है, तो भैया हैमर मिल में क्या होता है, यहाँ पे देखो हैमर मिल में हथौड़े हैं, हथौड़े घूमेंगे तो पार्टिकल यहाँ से आएगा, टूटेगा, और नीचे क्या लगी है, स्क्रीन लगी है या सीव लगा है, जो कि आपके छोटे छोटे पार्टिकल को यहाँ पे क्या करता है, सिंपली नीचे भेजने का काम करता है, और उससे बड़े पार्टिकल घूमते रहते हैं और टूटते रहते हैं। यही प्रक्रिया तो हैमर करता है, है ना। तो ये आपका स्क्रीन हैमर मिल में होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, the energy required in the size reduction process is directly proportional to the new surface area produce. ये किस थ्योरी के द्वारा बताया गया? जी हाँ, किसी भी पार्टिकल को तोड़ने के लिए जो एनर्जी लगती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी जो नए सरफेस एरिया प्रोड्यूस होंगे। किसके? जो नए सरफेस एरिया पार्टिकल के प्रोड्यूस होंगे उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी। ये क्वेश्चन किसने दिया? ग्रिफिथ जी ने दिया, रिटिंगर थ्योरी के द्वारा बताया गया, बॉन्ड जी ने बताया, किक जी ने बताया। तो भैया साइज रिडक्शन की टोटल तीन थ्योरी होती है, एक रिटिंगर, एक बॉन्ड, एक किक। लेकिन यहाँ पे अगर बात किया जाए न्यू सरफेस एरिया प्रोड्यूस, इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल एनर्जी होगी, वो बताया रिटिंगर जी ने। जी हाँ, रिटिंगर थ्योरी ये बताती है कि किसी भी पार्टिकल को तोड़ने में जो एनर्जी ई की रिक्वायरमेंट होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी जो नया सरफेस एरिया पार्टिकल का प्रोड्यूस होता है, है ना। ये पार्टिकल है, इस पे हथौड़ा मारा, इस पे एनर्जी मारा, तो भैया ये पार्टिकल छोटे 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 पार्ट में टूट गया, और ये छोटे पार्ट में टूटा, जो नया सरफेस एरिया प्रोड्यूस हुआ उसी का equation is equal to K R S N minus S I दिया गया, जहां पे एस आई क्या है, प्रारंभिक इनिशियल सरफेस एरिया था, एस एन क्या है, न्यू सरफेस एरिया हुआ, के आर आपका रिटिंगर कांस्टेंट हो गया और ई आपका अमाउंट ऑफ एनर्जी हो गया। तो ये सारी चीजें आप देख करके यहां से क्वेश्चन लगा सकते हो। क्लियर है? अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या होने वाला था, पूछा गया है which of the following mill work on the principle of combined impact and attrition. जी हाँ, ऐसा कौन सा मिल है जिनमें इंपैक्ट भी लगता है और पार्टिकल पार्टिकल आपस में रगड़ खा के एट्रिशन भी करते हैं। भैया इंपैक्ट का मतलब सिंगल रिजिड फोर्स लगेगा और एट्रिशन मतलब आपस में रबिंग एक्शन, रगड़ खाएंगे। तो इंपैक्ट और एट्रिशन हैमर मिल में तो सिर्फ और सिर्फ इंपैक्ट लगेगा, तो ये तो नहीं हुआ। फिर रोलर मिल में क्या होता है, यहाँ पे क्रशिंग सियरिंग लगेगा, ठीक है, ये भी नहीं हुआ, डिसइंटीग्रेटर भी नहीं हुआ। इंपैक्ट और एट्रिशन ये दोनों आपका कह सकते हो बाल मिल में लगता है और फ्लूइड एनर्जी मिल में लगता है। किसमें? ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हुआ, ठीक है। भैया ऐसा कौन सा है, देखो अब यहाँ पे बाल मिल में क्या होता है, छोटी छोटी बॉल्स होती हैं और पार्टिकल होते हैं। बॉल जब ये घूमता है तो बॉल पार्टिकल पे गिरती है तो इंपैक्ट लगेगा, और जब पार्टिकल पार्टिकल आपस में रगड़ खाएंगे तो उस समय एट्रिशन, जब रबिंग एक्शन होगा एट्रिशन होगा, और जब आपका सिंगल रिजिड फोर्स लगेगा तो उसे हम इंपैक्ट बोलेंगे। क्लियर है? तो ये क्वेश्चन आप कर सकते हो। अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या होने वाला है जी, पूछा गया है size reduction process is also termed है। जी हाँ, साइज रिडक्शन प्रोसेस को क्या बोलते हैं, पार्टिकल है, पार्टिकल को तोड़ना, कम्यून्यूट करना, कम्यून्यूट करना, कंप्रेस करना, कम्यूनिशन भी बोला जाएगा। डाइमिन्यूट करना मतलब उसको रगड़ना, डिसइंटीग्रेट करना, ये भी बोला जाएगा। पल्वराइज करना बोले तो महीन करना। तो भैया कम्यूनिशन, डाइमिनिशन, पल्वराइजेशन, ये सारे के सारे टर्म्स आपके साइज रिडक्शन प्रोसेस से रिलेटेड है। किससे? साइज रिडक्शन प्रोसेस से। क्या क्या? कम्यूनिशन, डाइमिनिशन और पल्वराइजेशन, ये सारी प्रक्रिया, जी हाँ, डाइमिनिशन, कम्यूनिशन, पल्वराइजेशन, ये सब की सब आपके साइज को घटाने से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है? साइज को घटाने से रिलेटेड। क्लियर है?
अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या होने वाला है जी, पूछा गया है size separation is not based on one of the following property. जी हाँ, किस प्रॉपर्टी पे साइज का सेपरेशन बेस नहीं होता? जी हाँ, साइज रिडक्शन के साथ साथ साइज के सेपरेशन से भी क्वेश्चन है। तो भैया इनमें से कौन सी प्रॉपर्टी है जिसपे साइज का सेपरेशन बेस नहीं होता? ठीक है, <clears throat> हाँ जी, पार्टिकल के डेंसिटी के हिसाब से साइज सेपरेशन होता है, होता है। पार्टिकल के शेप के हिसाब से भी होता है और पार्टिकल के साइज के हिसाब से होता है, लेकिन पार्टिकल के टेक्सचर के हिसाब से सेपरेशन नहीं होगा। भैया साइज, शेप और डेंसिटी तीन हिसाब से सेपरेशन हो सकता है, लेकिन टेक्सचर की यहाँ पे बात नहीं आएगी, तो C will be the not और the size reduction का वो, ठीक है। डेंसिटी, शेप, साइज, ये आपके क्या है, क्या है भैया, साइज सेपरेशन के पॉइंट्स है, लेकिन आपका टेक्सचर नहीं हुआ, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, size reduction of material has one of the following disadvantage. जी हाँ, जब साइज रिडक्शन करते हो, पार्टिकल का साइज घटाते हो, तो एक डिसएडवांटेज हो जाता है। क्या? हीट जब जनरेट होती है तो ड्रग डिग्रेडेट हो जाता, ये डिसएडवांटेज हुआ। या कंटेंट यूनिफॉर्मिटी, अरे भैया कंटेंट की यूनिफॉर्मिटी ये तो एडवांटेज हो गया। इफेक्टिव ड्राइंग हो रही है ये भी तो एडवांटेज हो गया। फिजिकल स्टेबिलिटी बढ़ रही है ये भी तो एडवांटेज हो गया। लेकिन ड्रग डिग्रेडेशन हो रहा है, यही तो डिसएडवांटेज है कि भैया हीट जनरेट होती है तो ड्रग खराब होने लगता है, heat sensitive material drug degrade हो जाता है, तो ये आपका डिसएडवांटेज है। बाकी तीनों एडवांटेज है, पूछा तो डिसएडवांटेज ही था, ड्रग का डिग्रेडेशन होना, पुअर मिक्सिंग हो जाना, ये आपके डिसएडवांटेज होते हैं साइज को घटाने के, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, a screen that sharply separate the feed mixture is called है। जी हाँ, ऐसा सीव, ऐसा स्क्रीन, ऐसी जाली, ऐसी चलनी, ऐसा कह सकते हो जो स्क्रीन होगी जो कि फीड मिक्सचर को शार्पली सेपरेट करने का काम करती है, उसे हम एक्चुअल स्क्रीन बोलेंगे, आइडियल स्क्रीन बोलेंगे, रियल स्क्रीन अथवा वर्चुअल स्क्रीन। जी हाँ, तो भैया जो आपके आइडियल मिक्सचर ही तो बोला जाएगा, आइडियल स्क्रीन बोला जाएगा। जी हाँ, शार्पली फीड मिक्सचर को, सॉरी फीड मिक्सचर को सेपरेट करती है वो आइडियल स्क्रीन होगी। जी हाँ, क्या बोली जाएगी, आइडियल स्क्रीन, जो कि फीड में यानी जो मिक्सचर है वहां पे आया है, एजिटेट किए, तो वो आइडियल स्क्रीन शार्पली सेपरेट करके आपका साइज सेपरेशन करने का काम करती है। क्लियर है? हम्म, अगला क्वेश्चन क्या है, <clears throat> which one of the following sequences is involved in the mechanism of size reduction. जी हाँ, जब किसी पार्टिकल का साइज तोड़ते हो कौन कौन सा सीक्वेंस होता है? पहले क्रैक हो जाता है पार्टिकल में, फिर फ्लॉज आता है, या पहले फ्लॉज और क्लीवेज हो जाता है, या पहले क्लीवेज फ्लॉज और क्रैक, या पहले फ्लॉज आएगा फिर क्रैक आएगा फिर क्लीवेज। देखो पार्टिकल जैसे कोई भी ईंट है, पार्टिकल है, उसमें थोड़े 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 धारी धारी निशान होंगे, और धारी धारी पहले निशान होंगे उन्हें क्या बोला जाता है, फ्लॉज बोला जाता है। जब इसमें इंपैक्ट डालोगे, जब इंपैक्ट डालोगे इसी फ्लॉज हमारा क्रैक होने लगेगा, क्रैक होने लगेगा, ठीक है। पहले फ्लॉज हुआ फिर दूसरा क्रैक हो गया, फिर हमने चोट पहुंचाई, फिर हमने चोट डाला तो क्लीवेज, यानी यहाँ यहाँ से पार्टिकल फिर टूट जाए, अलग अलग पार्टिकल आपके टूट गए। यानी पहले क्या हुआ जी, फ्लॉज हुआ, निशान है धारी धारी, उस पर हमने इंपैक्ट डाला तो क्रैक आ गया, और फिर हमने क्रैक पे हथौड़ा मारा तो क्लीवेज आ गया, टूट गया, ठीक है। फ्लॉज, क्रैक एंड क्लीवेज, ये तीन आपके सीक्वेंसेस होते हैं किसके, सबसे पहले क्या होता है, इसमें धारी धारी निशान, पार्टिकल में फ्लॉज हुआ, फ्लॉज को इंपैक्ट डाला तो भैया क्रैक आ गया, फर्दर फिर इंपैक्ट डाला तो हमने क्रैक को क्या देख लिया, अलग अलग क्लीवेज हो गया, पार्टिकल में बदल गया। और जब रबिंग एक्शन होती है तो भैया पार्टिकल आपस में अट्टिट होगा तो किनारे किनारे से टूटेगा। तो ये चीजें आपको ध्यान में देख करके चलनी है कि पार्टिकल को तोड़ने में क्या क्या सीक्वेंस लगते हैं। अगला यहाँ पे क्वेश्चन था, choose the mill that does not involve shearing mechanism for the size reduction. जी हाँ, यहाँ पे ऐसा कौन सा मिल है जो कि शियरिंग प्रिंसिपल, शियरिंग मैकेनिज्म नहीं लगाता। तीन ये इक्विपमेंट तो शियरिंग लगाएंगे लेकिन एक नहीं लगाएगा। देखो कोलाइडल मिल में भैया शियरिंग प्रिंसिपल लगता है क्या? हाँ जी लगता है। एज रनर मिल में क्रशिंग और शियरिंग दोनों लगता है। एंड रनर में भी क्रशिंग शियरिंग दोनों लगता है। किसमें नहीं लगता यही पूछा गया है। हैमर में नहीं लगता, क्यों? क्योंकि यहाँ पे तो इंपैक्ट लगेगा ना, यहाँ पे इंपैक्ट लगेगा, बाकी शियरिंग क्रशिंग आपके ये तीनों में लगेगा। कोलाइडल में लगेगा, एज रनर एंड रनर में शियरिंग क्रशिंग लगेगा, और हैमर मिल में क्या लगेगा डियर? हैमर मिल में आपका इंपैक्ट प्रिंसिपल लगता है। क्या लगता है डियर? इंपैक्ट प्रिंसिपल लगता है, यानी कि चोट पहुंचाना, इंपैक्ट डालना, तो ये आपके हैमर मिल में आ जाएगा। क्लियर है? अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या होने वाला है, the powder which pass through the sieve with nominal mesh aperture size 1.7 mm या सीव नंबर 10। जी हाँ, ऐसा कौन सा पाउडर होगा जो कि 10 नंबर सीव से, 10 नंबर सीव क्या होती है कि नंबर ऑफ खाने 2.5 सेंटीमीटर में कितने होंगे, 10 होंगे, तो 10 नंबर सीव से पूरा 100% पास होती है, उसे हम वेरी फाइन पाउडर बोलोगे क्या? वेरी फाइन तो आपके 120 नंबर सीव से पास होती है। फाइन पाउडर बोलोगे क्या? कोर्स बोलोगे क्या? फाइन तो आपका ये, <clears throat> ऐसा होता है जो कि 85 नंबर सीव से पूरा पास होती है, है ना, सॉरी 44 से 85 ऐसा होता है। लेकिन भैया 10 नंबर सीव से पूरा जो पास होता है उसे हम कोर्स बड़ा वाला पाउडर बोलोगे। क्या बोलोगे? कोर्स पाउडर। जी हाँ, यहाँ पे देख लो, इससे क्लियर हो जाएगा भैया। कोर्स पाउडर वो पाउडर हुआ जो कि 10 नंबर सीव से पूरा 100% पास होता है और 44 नंबर सीव से 40% ज्यादा पास नहीं होगा। मॉडरेटली कोर्स जो कि 22 नंबर से पूरा पास होता है और 60 नंबर से 40% ज्यादा पास नहीं होगा। मॉडरेटली फाइन पाउडर जो कि 44 नंबर से पूरा 100% पास होता है और 85 नंबर से 40% ज्यादा पास नहीं होगा। फाइन पाउडर जो कि 85 नंबर से पूरा पास हो जाता है और वेरी फाइन 120 नंबर से पूरा पास हो जाता है। तो भैया ये सीव नंबर के हिसाब से पाउडर का क्लासिफिकेशन है। यहाँ से एक क्वेश्चन बनेगा, पक्का बनेगा, तो इसको आप देख करके याद करके चलिएगा, बताए भी है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, साइक्लोन सेपरेटर किस प्रिंसिपल पे वर्क करेगा? साइक्लोन सेपरेटर की बात कर लें, एक कोनिकल ब्लेस होता है और हाई सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगता है। साइक्लोन सेपरेटर सेंट्रीफ्यूगेशन प्रिंसिपल पे वर्क करेगा, एजिटेशन पे वर्क करेगा, कंपन करेगा क्या, या वाइब्रेशन करेगा, गायरेशन करेगा? अरे भैया चक्रवात साइक्लोन आ रहा है और साइक्लोन आ रहा है मतलब सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा है, है ना, सेंट्रीफ्यूगेशन प्रिंसिपल पे वही तो वर्क करेगा। तो भैया साइक्लोन सेपरेटर आपका किस पे, सेंट्रीफ्यूगेशन प्रिंसिपल पे वर्क करता है सिंपली। तो यही आपका सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है, इसका मेन मैकेनिज्म है, प्रिंसिपल है। सीव से अगर आपका एजिटेशन पे करेगा, अलग अलग आपके प्रिंसिपल है अलग अलग इक्विपमेंट के, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, during size separation the movement of particle can be enhance by one of the following mode. जी हाँ, साइज का सेपरेशन कर रहे हो तो भैया पार्टिकल का मूवमेंट बढ़ सकता है। कैसे? एजिटेशन का, एजिटेशन से, यानी हिलाने लगोगे, कंपन करोगे, एजिटेशन करोगे तो सेपरेशन का, पार्टिकल का सेपरेशन बढ़ जाएगा। या रगड़ खाएगा तो बढ़ेगा, या मिक्सिंग से। तो भैया अगर साइज सेपरेशन हो रहा है किसी भी, जैसे आटा चाल रहे हो, आटा चाल रहे हो तो उसको चलनी को एजिटेट करने लगो, हिलाने लगो, कंपन करने लगो, तो तब तो साइज सेपरेशन होगा। अच्छा, तो एजिटेशन से आपका मूवमेंट ऑफ पार्टिकल बढ़ जाएगा। किससे भैया? एजिटेशन से मूवमेंट ऑफ पार्टिकल बढ़ने लगेगा, तो ये आपका साइज सेपरेशन के दौरान इफेक्टिव होता है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है the disadvantage of sieve shaker method. जी हाँ, जो सीव शेकर मशीन होती है ना, जिसमें सबसे ऊपर सबसे बड़ी, उससे छोटी, उससे छोटी, ऐसे करके ढेर सारी सीव अरेंज होती है और वो हिलता है, हिलता है, कंपन करता है, तब जाके पार्टिकल सेपरेट होते हैं। तो उस सीव शेकर मशीन का डिसएडवांटेज क्या है? कैपेसिटी लिमिटेड, मतलब कम कैपेसिटी इसमें सेपरेट कर सकते क्या? नहीं भैया, कैपेसिटी लिमिटेड नहीं है, तो ये डिसएडवांटेज नहीं हुआ। एक्सपेंसिव होता है क्या? नहीं भैया, एक्सपेंसिव तो थोड़ी ना होता है, सस्ता है, बहुत ज़्यादा महंगा नहीं, सबके लेबोरेटरी में मौजूद होगा। टेडियस स्लो है क्या? नहीं, स्लो भी नहीं है, बहुत फास्ट फास्ट कर रहा है। हाँ, एक डिसएडवांटेज हो जाता है कि पार्टिकल जब ये हिलेगा, जब एजिटेट होता है, वाइब्रेट होता है, पार्टिकल पार्टिकल आपस में रगड़ खाते, एट्रिट होते हैं। अब रगड़ खाएंगे तो टूटने लगेंगे। हमें करना क्या था? साइज का सेपरेशन करना था, लेकिन पार्टिकल सेपरेशन के दौरान टूट रहे हैं तो रिडक्शन भी हो जा रहा है, तो यही तो डिसएडवांटेज हुआ। एट्रिशन कॉज करता है, तो भैया एट्रिशन कॉज करने से क्या होता है? ब्रेकअप हो जाता है, पार्टिकल का टूटने लगता है अगर वो एट्रिशन हुए तो। एट्रिशन से हमारा कह सकते हो यहाँ पे डिसएडवांटेज की कैटेगरी में से डाला जाएगा। क्लियर है? हम्म, चलिए अगला क्वेश्चन क्या है? The distance between the wire of the sieve. जी हाँ, अब भैया जो सीव है, सीव है, सीव के जो वायर है, ये वायर वायर है ना, वायर के बीच का डिस्टेंस, वायर के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसे क्या बोलेंगे? नंबर ऑफ सीव बोलेंगे क्या? नंबर ऑफ सीव तो कितने नंबर ऑफ मेश होंगे उसे बोला जाएगा। या nominal diameter, diameter of wire तो एक वायर का कितना मोटाई डायमीटर है उसे बोला जाएगा। टॉलरेंस अपर्चर साइज कितने एरिया में टॉलरेट हो रहा है वो बोला जाएगा। तो भैया अगर हम वायर के बीच के डिस्टेंस की बात कर लें तो नॉमिनल साइज ऑफ अपर्चर बोला जाएगा। क्या बोला जाएगा? नॉमिनल साइज ऑफ अपर्चर की कैटेगरी में आता है जब वायर के बीच का डिस्टेंस की बात आती है। किसमें? जब डिस्टेंस बिटवीन द वायर, वो आपके नॉमिनल साइज ऑफ अपर्चर में आता है। बाकी नंबर ऑफ सिव क्या होता है, नॉमिनल डायमीटर क्या होता है, ये सब पढ़ाया है और ये सब आप यहाँ से देख भी सकते हो। क्लियर है? अगला क्वेश्चन क्या है dear? In cyclone separator the separation will depend on. जी हाँ, साइक्लोन सेपरेटर में जो सेपरेशन होता है पार्टिकल का, यानी भारी पार्टिकल यहाँ नीचे आ जाता है, हल्का पार्टिकल डस्ट धूल यहाँ से निकल आता है। तो भैया सेपरेशन किस पे डिपेंड होता है? साइज और डेंसिटी पे डिपेंड होगा क्या, या डेंसिटी और शेप पे डिपेंड होगा, या शेप और सरफेस एरिया पे निर्भर होगा, या सरफेस टेक्सचर और साइज पे निर्भर होगा? बताइए।
तो भैया साइक्लोन सेपरेटर में जो सेपरेशन होता है ना, separation will depend on size and density. किस पे डिपेंड होगा? पार्टिकल के साइज पे और पार्टिकल के डेंसिटी पे। डेंसिटी पे, ये साइज और डेंसिटी पे ही डिपेंड होता है साइक्लोन सेपरेटर। क्लियर है? चलो अगला क्वेश्चन क्या है, विच इज नॉट, ले भैया जब किसी क्वेश्चन में नॉट आए, एक्सेप्ट आ जाए, बहुत ध्यान से पढ़ो। Which is not disadvantage of sieve shaker. जी हाँ, यहाँ पे तीन तो, अ, डिस-, डिसएडवांटेज है, लेकिन एक आपका डिसएडवांटेज नहीं है। हाँ, लोअर लिमिट आपका क्या है, हंड्रेड एम एम होता है क्या भैया? पचास एम एम होता है, पचास एम एम होता है। बाकी पार्टिकल क्लॉग होते हैं, ये भी डिसएडवांटेज है। रिप्रोड्यूसिबल रिजल्ट नहीं दे रहा है, ये भी डिसएडवांटेज है। अट्रीशन हो रहा है, ये भी डिसएडवांटेज है। लेकिन ये ऊपर वाला पहला डिसएडवांटेज नहीं है, क्योंकि भैया पचास एम एम पार्टिकल लोअर लिमिट क्या है, पचास एम एम है, लेकिन यहाँ पे सौ दिया है, तो यही तो नहीं हुआ। कितना होगा, पचास माइक्रोमीटर है। बाकी ये रिप्रोड्यूसिबल रिजल्ट, इनएक्सपेंसिव, ये सारी चीजें, क्लॉग हो जाना, ये सब डिसएडवांटेज में आता है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन ये है साइज का क्लासिफिकेशन, और हम क्या बोलते हैं साइज क्लासिफिकेशन मतलब कुछ बड़े साइज के पार्टिकल है, कुछ उससे छोटे साइज के पार्टिकल है, कुछ और छोटे साइज के पार्टिकल है, कुछ और महीन पार्टिकल है, ऐसे ऐसे करके और ऐसे ऐसे करके छोटे छोटे पार्टिकल है। तो इन पार्टिकल को सेपरेट करना, अलग करना, क्लासीफाई करना, साइज का एनालिसिस कहलाएगा क्या, साइज का डिस्ट्रीब्यूशन कहलाएगा क्या, साइज का रिडक्शन कहलाएगा, या साइज का सेपरेशन। जी हाँ, पार्टिकल को हम अलग-अलग साइज के हिसाब से सेपरेट आउट कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? सेपरेट आउट कर रहे हैं, तो उसका साइज सेपरेशन कहलाएगा। क्या कहलाएगा? साइज का क्लासिफिकेशन, और हम क्या बोलते हैं? साइज सेपरेशन बोलते हैं। ठीक है, हम अलग-अलग size of particle, different different size of particle को उनके पार्टिकल के साइज के हिसाब से सेपरेट आउट करने का काम साइज का सेपरेशन कहलाता है। क्या कहलाता है जी? सेपरेशन कहलाता है। ठीक है, तो ये हो गया। अगला क्वेश्चन होने वाला है भैया, for effective operation of ball mill the ball charge percent volume filled by the ball should be. जी हाँ, बाल मिल होता है, एक हॉलो सिलेंडर होता है, इसमें क्या होता है, पार्टिकल जिसका साइज घटाना है उसको डालेंगे और बॉल्स को डालेंगे, बॉल्स पेबल्स को डालेंगे। तो बोला गया है बॉल मिल के इफेक्टिव, अ, ऑपरेशन के लिए हमें कितना परसेंटेज बाल होना चाहिए, साठ परसेंट होना चाहिए, चालीस परसेंट होना चाहिए, लेस देन तीस परसेंट या मोर देन फिफ्टी परसेंट। तो भैया अगर बाल मिल का चाहते हो इफेक्टिव ऑपरेशन हो, इफेक्टिव अच्छे तरीके से चले, तो बाल कितना होना चाहिए, बाल आपका सिक्सटी परसेंट होना चाहिए। कितनी बाल्स होनी चाहिए कैपेसिटी? साठ परसेंट। जी हाँ, साठ परसेंट बाल का टोटल वहां पे कैपेसिटी रहनी चाहिए। ठीक है, साठ परसेंट। क्लियर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या होने वाला है, critical speed of ball mill is the speed at which. जी हाँ, बाल मिल की ऐसी क्रिटिकल स्पीड, करेक्ट स्पीड क्या होती है? ऐसी स्पीड जहां पे बाल मिल के साथ सेंट्रीफ्यूज होने लगता है, या एक दूसरे पे घूमने लगेगा, कैस्केड करने लगेगा, या बाल कैरी होगा साइड से और मटेरियल पे गिरेगा और बॉल टम्बलिंग करने लगेगा। तो भैया क्रिटिकल करेक्ट स्पीड ऐसी होती है जहां पे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्रिएट होता है और सेंट्रीफ्यूज होकर के पार्टिकल पे गिरने लगता है, तो वही उसकी करेक्ट या क्रिटिकल। देखो एक होती है बहुत स्लो स्पीड जिसमें बाल एक दूसरे के ऊपर कैस्केड करेगा, तो ये तो मिड स्लो स्पीड है।
हाई स्पीड में क्या होता है, बाल दीवार से चपके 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 रहेगा, गिरेगा नहीं। लेकिन क्रिटिकल और करेक्ट स्पीड क्या होता है, जहाँ पे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स अकर होता है और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स अकर होने के कारण बाल साइड पे जाएगा और यहीं से गिर जाएगा, साइड पे जाएगा, गिर जाएगा, गिर जाएगा, गिर जाएगा। तो इसकी क्रिटिकल अथवा करेक्ट स्पीड होती है। क्या होती है? क्रिटिकल अथवा करेक्ट स्पीड। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है भैया? Specification of nominal mesh aperture size of 180 micrometre. जी हाँ भैया जी, ये जो पार्टिकल का नॉमिनल मेश अपर्चर साइज की बात कर ले 180 माइक्रोमीटर है, तो किस सीव नंबर का होगा बताओ? सीव नंबर 60 बोलेंगे, सीव नंबर 44 बोलेंगे, सीव नंबर 85 बोलेंगे या सीव नंबर 100? जी हाँ, अगर 180 micrometre nominal mesh aperture size है तो सीव नंबर 85 बोला जाएगा। क्या बोला जाएगा? सीव नंबर 85। देखो 85 वाले को 180, 60 वाले को 250 माइक्रोमीटर, 44 वाले के 355, ऐसे ही बोला जाता है। क्लियर है? तो ये वाला आंसर राइट हो गया। अगला क्वेश्चन क्या है जी? Silverson mixture is use for the preparation of. जी हाँ, सिल्वर्सन मिक्सचर होमोजिनाइजर बोलते हैं या सिल्वर्सन इमल्सीफायर बोलते हैं, जो कि इमल्सन बनाने के लिए, इलिक्सर के लिए नहीं होता, माउथ वॉश के लिए नहीं होता। किसके लिए होता है? सिल्वर्सन मिक्सचर होमोजिनाइजर या सिल्वर्सन इमल्सीफायर, खासकर आपके इमल्सन के प्रिपरेशन में यूज होता है। किसमें होगा भैया जी? इमल्सन को बनाने के लिए हाई स्पीड होमोजिनाइजर होता है। क्या होता है? हाई स्पीड होमोजिनाइजर। क्लियर है? हाँ, अगला क्वेश्चन क्या है? Uneven mixing leads one of the following problem in the tablet manufacturing. जी हाँ, टैबलेट का मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो, अगर मिक्सिंग एक समान नहीं है, मिक्सिंग अनइवन है, तो क्या होगा? कंटेंट यूनिफॉर्मिटी में वेरिएशन होगा, डिसइंटीग्रेशन टाइम फ्लक्चुएट करेगा, या फ्राइबिलिटी में प्रॉब्लम होगी, या फिर पुअर फ्लो होगा ग्रेनुल का। जी हाँ, अगर हम बात करते हैं अनइवन मिक्सिंग हो रही है तो यानी कि कंटेंट की यूनिफॉर्मिटी में वेरिएशन है। एपीआई क्या है? कंटेंट की यूनिफॉर्मिटी में वेरिएशन, अच्छे से मिक्सिंग नहीं हो पा रही है। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन है डिग्री ऑफ मिक्सिंग को और हम क्या बोलते हैं? डिग्री ऑफ मिक्सिंग यानी मिक्सिंग अच्छी है, एक समान बन जाना, होमोजिनाइज होना, तो degree of homogeneity, degree extent of mixing, random mixing या ऑर्डर्ड मिक्सिंग। तो भैया डिग्री ऑफ मिक्सिंग को बोला जाता है डिग्री ऑफ होमोजेनिसिटी, मतलब एक समान बन जाना, एक समान मिक्स हो जाना, मिक्सिंग को इसी तरीके से डिफाइन किया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे बोला गया liquid liquid extraction is achieved using one of the following equipment except one. जी हाँ, यहाँ पे तीन इक्विपमेंट तो ऐसे हैं जो कि लिक्विड लिक्विड एक्सट्रैक्शन होता है, मिक्सिंग हो रही है, एक का नहीं, सॉलिड लिक्विड में होता है। देखो परफोरेटेड प्लेट, ये भी लिक्विड लिक्विड के लिए होता है, बैफल प्लेट भी लिक्विड लिक्विड के लिए होता है, एजिटेटेड भी लिक्विड लिक्विड के लिए, लेकिन जो डिफ्यूजन बैटरी है ना, ये सॉलिड लिक्विड में यूज होता है। किसमें होता है? सॉलिड लिक्विड में। तो ये आपका नहीं होगा, बाकी एक्सेप्शन पूछा था तो ये यही एक्सेप्शन हो गया, बाकी लिक्विड लिक्विड में ये तीनों चारों पांचों हो गए। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है भैया which is the example of solid liquid mixing. जी हाँ, सॉलिड लिक्विड मिक्सिंग का एग्जाम्पल बता दीजिए क्या है जी।
Aluminium hydroxide gel, ephedrine syrup, cod liver emulsion या बी बी कॉम्प्लेक्स इलिक्सर। जी हाँ, सॉलिड भी है लिक्विड भी है, उसको मिक्स करके बनाया जा रहा है। क्या है? बी कॉम्प्लेक्स इलिक्सर। क्या होगा जी? B complex elixir solid liquid, soluble solid और लिक्विड का मिक्सर है, ठीक है, बी कॉम्प्लेक्स इलिक्सर। अगला क्वेश्चन क्या है? Equipment use for the mixing of powder. जी हाँ, पाउडर या सॉलिड का है मिक्स करने के लिए इक्विपमेंट क्या होगा? प्रोपेलर मिक्सचर, ये तो लिक्विड लिक्विड को मिक्स करता है। टरबाइन भी लिक्विड लिक्विड को मिक्स करता है। कोलाइडल मिल आपका सॉलिड लिक्विड को मिक्स करता है। पूछा क्या गया है? पाउडर को, सिर्फ सॉलिड को। तो सॉलिड को डबल कोन ब्लेंडर हुआ, वी कोन ब्लेंडर हुआ, ये सॉलिड सॉलिड पार्टिकल को पाउडर को मिक्स करने का काम करता है डबल कोन ब्लेंडर। पाउडर को मिक्स करता है, किसको? डबल कोन ब्लेंडर आपके पाउडर को मिक्स करने का काम यही किया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा क्या है जी? होमोजिनाइजर आर यूज फॉर। जी हाँ, जो होमोजिनाइजर होते हैं ना वो यूज किए जाते हैं किस लिए? साइज के सेपरेशन के लिए, फिल्ट्रेशन के लिए, मैसीरेशन या मिक्सिंग। अरे भैया होमोजिनाइज कर देना, एक समान बना देना, और एक समान बनाना का मतलब क्या होता है? मिक्स कर देना। होमोजिनाइज करना मतलब मिक्स करना। तो होमोजिनाइजर आपके क्या होते हैं? मिक्सर होते हैं, यानी कि मिक्सिंग करने का काम करते हैं। क्या करने का काम करते हैं जी? मिक्सिंग करने का काम होमोजिनाइजर कर दिए, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन क्या है? कन्वेक्टिव मिक्सिंग को और हम क्या बोलते हैं? कन्वेक्टिव मिक्सिंग को डिफ्यूजिव मिक्सिंग बोलेंगे, माइक्रो मिक्सिंग बोलेंगे, मैक्रो बोलेंगे या सीयर मिक्सिंग। तो भैया जो कन्वेक्टिव मिक्सिंग हुआ ना, कन्वेक्टिव का मतलब क्या होता है? लार्ज अमाउंट आपस में मिक्स हो रहा है तो उसे मैक्रो बोलेंगे। क्या बोलेंगे? मैक्रो, क्योंकि लार्ज अमाउंट आपस में मिक्स हो रहा है, मैक्रो मिक्सिंग कहलाएगा। जी हाँ, convective mixing also known as macro mixing. जी हाँ, तो यहाँ पे मैक्रो वाला राइट हो गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है जी? Triple roller mill work on the principle of compression and. जी हाँ, ट्रिपल रोलर मिल में क्या है? तीन रोलर है, आपस में घूम रहे हैं और वो सीयर और क्रश लगा रहे हैं। क्या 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 इसका प्रिंसिपल होगा? सीयर मिक्सिंग, कन्वेक्टिव, डिफ्यूजन या नन ऑफ the above. जी हाँ, तो भैया जो ट्रिपल रोलर मिल होता है ना वो आपका सीयर लगाता है, क्रशिंग और सीयरिंग कह सकते हो। सीयर प्रिंसिपल क्या लगता है? कंप्रेशन और सीयर ही निकलता है, यही ट्रिपल रोलर मिल का हो जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है जी? Which type of action is required for wet granulation when planetary mixture is use. जी हाँ, जब प्लेनेटरी मिक्सचर यूज किया जाता है तो वेट ग्रेनुलेशन के लिए कौन सा एक्शन होगा? एजिटेटर एक्शन है या नीडिंग एक्शन है या ब्लेंडिंग ब्लेंड कर रहा है या सीयर लगा रहा है। तो भैया जो प्लेनेटरी मिक्सचर है थोड़ा सा सेमी सॉलिड की बात हो रही है, ग्रेनुलेशन में सेमी सॉलिड की बात आती है, तो भैया वहां पे क्या दे रहा है? आटा गूंथने वाला जो एक्शन होता है नीडिंग एक्शन, वही शो करेगा। क्या शो करेगा भाई? नीडिंग एक्शन शो करेगा। कौन सा? जो आपके प्लेनेटरी मिक्सचर होते हैं, क्या शो करेंगे? नीडिंग एक्शन, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर बी राइट हो गया, ठीक है। नीडिंग एक्शन शो करने का काम ये कर दिया, क्लियर है।
समझ में आया? सो, अब यहाँ पे अगर बात करें तो भैया EXIT EXAM में ग्यारह सब्जेक्ट जो आ रहे हैं उन ग्यारह सब्जेक्ट का complete chapter wise topic wise यहाँ पे थ्योरी मिलेगा और एमसीक्यू मिलेगा। एक थ्योरी की बुक है, एमसीक्यू की बुक है। क्या नाम है? D pharmacy exit exam at your finger tip theory और एमसीक्यू। पूरा कलर्ड बुक है, हार्ड बाइंडिंग बुक है, इजी टू अंडरस्टैंड बुक है। एक ही बुक में सारा का सारा सिलेबस कवर है। एक एक टॉपिक का थ्योरी पढ़ा और उसका एमसीक्यू लगाया, थ्योरी पढ़ा एमसीक्यू लगाया। दोनों बुक 900 की है, उसको मंगाना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके आप देख करके मंगा सकते हो। और एक और बुक बता दूंगा जो कि Flipkart Amazon दोनों पे मौजूद है, EXIT EXAM का Sure Shot MCQ सीरीज। इस एमसीक्यू सीरीज में खासियत क्या है कि जो पेपर वन, पेपर टू, पेपर थ्री होने वाला है ना, उसके paper pattern के हिसाब से आपके मॉडल पेपर है दस से ज़्यादा, और पूरा ही ग्राउंड सब्जेक्ट का क्वेश्चन है, तीन हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन है, और पूरा का पूरा आपके पीसीआई के एनबीएमएस के लेटेस्ट सिलेबस में है। ये बुक आपके साढ़े तीन सौ रुपये की मिल जाएगी Amazon Flipkart पे। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा, बाकी इन दोनों बुक का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा। और जो ये आपका चैप्टर नंबर कह सकते हो फोर पढ़े पढ़ाया हमने ना सुटिक्स का, पार्ट नंबर कौन सा था? चौथा था। इसके पहले के part one, part two, part three सारे पार्ट देख लीजिएगा और अच्छे से कर लीजिएगा। इसी तरीके से सारी वीडियो देखने के लिए यहाँ पे मैं प्लेलिस्ट लगा दूंगा, प्लेलिस्ट को विजिट कीजिएगा और बुक मंगानी है तो डिस्क्रिप्शन को जाते जाते विजिट कर लीजिएगा। उम्मीद होगी आज के सारे क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। इसी तरीके से पढ़ाई करने के लिए आप हमारे चैनल को विजिट कर सकते हो, हमारे चैनल पे सारे EXIT EXAM से रिलेटेड चीज़ें मिल जाएंगी। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहें। Thank you so much, all the very best.